देखिए, अगर आप Stock Market की बात कर रहे हैं और अगर आप इंडियन Stock Market की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे सिर्फ इंडियन Stock Market Crash नहीं हो रही, आपको दिख रहा है कि यूएस की भी Stock Market Crash हो रही है, वर्ल्ड वाइड इंडिसेस इस वक्त नीचे जा रहे हैं एंड आपको क्रैश पूरे वर्ल्ड वाइड दिख रहा है। उसके कुछ कारण हैं और स्टेप बाय स्टेप जैसे मैंने बोला कारणों को समझते हैं। इंडियन Stock Market की जब मैं बात कर रहा हूं तो उसमें सबसे बड़ा कारण है नीचे जाने का। देखो नीचे कब जाता है प्राइस, जब सेलिंग ज़्यादा आती है, और सेलिंग यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स नहीं कर रहे, उनका तो नुकसान हो रहा है। क्यों? क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर साइकोलॉजिकली थोड़े से डिस्टर्ब रहते हैं। जब मार्केट में ना ऐसा सेंटिमेंट बनता है ना कि अब इससे नीचे तो मार्केट जाएगी नहीं, अब तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, निफ्टी जा रहा है जी सत्रह हज़ार तोड़ दिया, अठारह हज़ार पे पहुंच गया। अच्छा, दुनिया भर के जो एक्सपर्ट्स हैं वो बोल रहे हैं बबल है, हमें दिख रहा है कि यहाँ से बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड जा रहे हैं stocks के प्राइसेस, पर लोगों को लगता है यार अब नीचे नहीं जाएगा। जब लोगों को ये लगना शुरू होता है कि अब नीचे नहीं जाएगा तभी उनका नुकसान होगा, क्योंकि जहां पर इस लेवल पर आके, टॉप लेवल्स पर आके लोगों ने इन्वेस्टमेंट्स करी हैं, रिटेलर्स को घाटा होता है। क्यों होता है? क्योंकि अब होगा क्या, जब वो देखेंगे कि भैया नीचे जा रहा है, प्राइस नीचे आ रहा है और नीचे आ सकता है, तो वो भी बेचना शुरू कर देंगे। अब पहली बात तो नीचे गया क्यों था, देखो यहाँ पे गेम समझनी पड़ेगी आपको। आप और मैं जो हम रिटेल कैटेगरी के अंदर आते हैं, हम एक स्मॉल कैपिटल से investment करते हैं। हो सकता है वो एक लाख रुपए हो, दस लाख रुपए हो, एक करोड़ रुपए हो, दस करोड़ रुपए हो। इनफैक्ट अगर आप पचास सौ करोड़ की भी बात करोगे ना तो ये भी बहुत छोटा अमाउंट है, क्योंकि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स एफ आई आई जैसे बोलते हैं और D I I domestic institutional investors, ये हजारों करोड़ रुपए से मार्केट के अंदर बाइंग और सेलिंग करते हैं। तो अब जब ये अपना पैसा बाहर निकालते हैं, सेलिंग करते हैं, तो मार्केट में आपको डेफिनेटली क्रैश देखने को मिलता है, जो कि आपने अभी भी देखा। बट अब ये क्रैश अच्छा है बुरा है, देखो करेक्शंस मार्केट में आने ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? अभी किसी ने सोचा कि भैया मेरे को तो एशियन पेंट्स अट्ठाईस सौ के लेवल पे खरीदना था, अब अट्ठाईस सौ तो आके निकल गया, उससे तो बहुत ऊपर बढ़ गया, अब वो नीचे नहीं आ रहा, नीचे आएगा तभी वो खरीदेगा ना। तो ये ऊपर नीचे चलता रहता है कि लगातार लोग बाय करें, सेल करें, बाय करें, सेल करें, बट ओवरऑल आपको दिखेगा कि मार्केट ने ऊपर जाना है, क्योंकि इंडिया की इकॉनमी जो है वो ग्रोइंग इकॉनमी है। तो अगर आज आपको दिख रहा है कि ठीक है सेलिंग आ रही है, तो ये बाइंग अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है। अभी फिलहाल एफ आई आई सेल कर रहे हैं और बहुत लंबे टाइम के लिए इन्होंने लगातार सेलिंग करी है, इसलिए आपको लगातार मार्केट नीचे जाती हुई दिख रही है। बट अब दूसरा सवाल आ जाता है, भैया ये बेच क्यों रहे हैं? अगर इंडियन इकॉनमी ग्रोइंग इकॉनमी है तो ये क्यों अपना पैसा बाहर निकाल रहे हैं? सो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स जब भी सेलिंग करते थे, जनरली क्या देखा जाता था कि जब ये सेलिंग करते हैं तो डी आई आई खरीद लेते हैं, जब डी आई आई सेलिंग करते हैं तो एफ आई आई खरीद लेते हैं। तो ये चलता रहता है, मार्केट एक बैलेंस में रहती है। बट अगर बहुत ज़्यादा सेलिंग आ जाएगी तो आपको प्राइस नीचे जाता हुआ डेफिनेटली दिखेगा। हर वक्त बाइंग सेलिंग चल रही है, बट अगर बहुत बड़ी सेलिंग आएगी प्राइस नीचे जाता हुआ दिखेगा। बट ये सेलिंग आई क्यों?
You already know. तो यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ जो आप लोग लगातार न्यूज़ में सुन रहे होंगे, ओमिक्रॉन आ गया, कोरोना का एक नया वेरिएंट आ गया, ये और तेज़ी से स्प्रेड होगा एंड इनफैक्ट हो भी रहा है। इंडिया के अंदर देखो, हम सब ये देख चुके हैं, फील कर चुके हैं। देखो ये बोलना एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, तो मैं पहले बोलूँगा कि I do not know but exactly अभी आपको जो दिख रहा है फिगर्स कि 163 केसेस हैं ओमिक्रॉन के, मतलब 200 से अभी कम है। बट जब हम वर्ल्ड वाइड देख रहे हैं, देखो Stock Market में ना सबसे जल्दी चीज़ें पता लग जाती हैं, Stock Market झूठ नहीं बोलती। हम बोलते हैं ना प्राइस डिस्काउंट्स एवरीथिंग, तो प्राइस बता देता है दुनिया में क्या चल रहा है। सो आप देखते हो वर्ल्ड वाइड भैया 5 लाख के आसपास केसेस आ रहे हैं कोरोना के दोबारा से, वेव ऊपर की तरफ जाती हुई दिख रही है। यूएस के अंदर 75,000 केसेस आ रहे हैं। इंडिया के अंदर जहाँ पे लोग प्रोटोकॉल्स फॉलो नहीं करते, मास्क नहीं लगाते, लोग भूल चुके हैं भैया कोरोना क्या था, भूल गए। एंड इनफैक्ट अगर आप बड़े शहरों की जगह अगर आप गांव में चले जाओगे तो वहाँ पे तो पहले भी लोगों ने मास्क नहीं लगाए, तो अभी तो किसी को पता ही नहीं है। बट इंडिया के अंदर क्योंकि पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, तो सबको पता है कि अगर कोई आपदा आई तो कितनी जल्दी फैल सकती है। और अप्रैल के अंदर जो हुआ था, you already know, हम सबकी फैमिलीज़ में हमने केस ज़रूर सुना था कि कोई बड़ी डेथ आप सबको सुनने को मिली होगी। तो ऐसा सबके घरों में हुआ है, हमारी फैमिलीज़ में हुआ, आपकी फैमिलीज़ में भी हुआ होगा। तो लोगों ने वो चीज़ फेस करी है, बट अभी लोग भूल चुके हैं। इंडिया में बहुत जल्दी भूल जाते हैं लोग। तो ये जो ओमिक्रॉन का फियर है ना कि ये बहुत तेज़ी से फैल सकता है, ऑल्दो यहाँ पे बोला जा रहा है कि डेथ रेट उतना नहीं है, बट अभी कुछ भी सामने चीज़ें नहीं आई है कि वैक्सीन कितनी ज़्यादा कामयाब है, होगी नहीं होगी, कितना फैलेगा। तो अभी क्या है ना, मार्केट में एक फियर वाली सिचुएशन है। अब जब फियर होता है तो वॉरेन बफे की बात को याद करते हैं। वॉरेन बफे बोलते हैं जब हर कोई डर रहा हो तब खरीदने का मौका होता है, और जब हर कोई लालच कर रहा हो तो आपको डर जाना चाहिए। ऑलराइट, तो यहाँ पे अभी सब डर रहे हैं, ओमिक्रॉन की वजह से डर रहे हैं। बट एक चीज़ क्लियर है, ये ये है कि कोरोना बहुत जल्दी नहीं जाएगा, लोगों को उसके साथ जीना पड़ेगा। वेव आती हैं जाती हैं, लोग स्टेबल होते हैं, कंपनीज चलती हैं, माल तो बिक ही रहा है। तो कंपनीज चल रही हैं एंड रेगुलर चलती रहेंगी, ये क्लियर है। आने वाला टाइम बेहतर होगा, ये हम सबको पता है। कुछ टाइम के लिए हम सबको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं। सो लॉन्ग टर्म के लिए if you think about long term, I am saying, repeat कर रहा हूँ इस बात को, if you think about long term तो कुछ नहीं होने वाला। तो आपको हमेशा ग्राफ ऊपर जाता हुआ ही दिखेगा, क्योंकि आप जब एसेट्स के अंदर, कमोडिटीज़ के अंदर ऐसी चीज़ों में investment कर रहे हो जो कम है और लोग ज़्यादा हैं, खरीदने वाले लोग ज़्यादा, इन्वेस्टर्स बढ़ रहे हैं, तो आने वाले टाइम में you will definitely see कि चीज़ों के रेट तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। ऑल राइट, उसका एक और कारण मैं बताऊंगा बढ़ेंगे क्यों बढ़ेंगे। सो ओमिक्रॉन का भी फियर है, अभी होगा क्या कोई नहीं जानता, बट डेफिनेटली ये एक वजह है जिसकी वजह से एफ आई आई ने बहुत बड़ी सेलिंग करी है। एंड यहाँ पे रिटेलर्स भी डर के क्यों आगे नहीं पता क्या होने वाला, तो लॉस बुक कर लेते हैं। एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, लॉस बुक नहीं करना। क्यों नहीं करना?
ठीक है, मैं मानता हूँ आपने कोई स्टॉक बहुत ऊपर खरीदा था। अब देखो, अब मैं आपको अपनी थोड़ी सी साइकोलॉजी बताता हूँ। मैं दिल से बताऊँ मैं क्या चाहता हूँ, दिल से मैं चाहता हूँ stock market crash कर जाए यार। मैं चाहता हूँ निफ्टी ना बारह हज़ार पे आ जाए। अब आप कहोगे सर क्या बोल रहे हो यार, हमारा पैसा लगा हुआ है। मैं आपको बताऊं, आप में से ज़्यादातर लोगों से ज़्यादा पैसा मैंने लगा रखा होगा stock market में इस वक्त, तो मेरा बहुत बड़ा investment लगा हुआ है। बट उसके बाद भी देखो मेरी साइकोलॉजी क्या चलती है, जब प्रॉफिट आ रहा होता है, जब मुझे लाखों रुपए का प्रॉफिट दिखता है, मैं अपने आप से पूछता हूँ क्या मैं तब बेच देता हूँ? यार मैं तो shares को नहीं बेचता तब। और जब मुझे दिखता है कि आज मैंने सुबह सुबह अपना पोर्टफोलियो देखा तो मैंने देखा यार आज तो सारे stocks नीचे जा रहे हैं, कोई बहुत बड़ा घाटा मुझे नहीं हुआ, बट फिर भी मैंने बोला कि यार चलो आज घाटा तो हुआ है भैया, ठीक है। ओवरऑल पोर्टफोलियो की बात करें तो आप बोल सकते हो डेढ़ दो परसेंट के आसपास का घाटा दिख रहा था। तो डेढ़ दो परसेंट का घाटा दिख रहा है और मेरी investment majorly blue chips companies में है, अच्छी कंपनीज में investment करी हुई है, मुझे कोई फ-, फर्क नहीं पड़ता। मुझे यहाँ पर क्या लगा यार, सेविंग अकाउंट में देख कितने पैसे पड़े हैं, मेरे को ऐसा क्यों लगा भाई जल्दी दे, क्योंकि अब बाइंग अपॉर्चुनिटी लगातार बनती जाएगी। तो मैंने क्या प्लानिंग करी, मैं अपनी प्लानिंग बताता हूँ। यार निफ्टी 500 पॉइंट टूट गया, सो खरीदेंगे ना दोबारा, और 500 पॉइंट टूटा फिर खरीदेंगे, और 500 पॉइंट टूटा फिर खरीदेंगे, और 500 पॉइंट टूटा फिर खरीदेंगे। इसका मतलब क्या है, मैंने ये चीज़ दिमाग में रखी हुई है कि भैया मेरे पास जो भी कैपिटल है एक्स्ट्रा, जो मैंने investment के अलावा अपने पास पड़ी हुई है, क्योंकि देखो मैंने इस वक्त, मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि यार मैं कैश रख के बैठा हुआ था काफ़ी टाइम से, मैं चाह रहा था कि मार्केट टूटे तो मैं इन्वेस्ट करूं। मैंने अपने 100% कैपिटल को चार पार्ट में तोड़ दिया और मैंने ये सोचा कि भैया जो भी मेरे पास पैसा है, अगर मार्केट टूटी 500 पॉइंट नीचे गई, जैसे कि आज दिख रहा है कि 500 पॉइंट नीचे गई, मैं अपना 25% पैसा और इन्वेस्ट कर दूंगा। अभी मेरे पास 75% रिमेनिंग बचेगा। तो उसके बाद क्या होगा, अगर निफ्टी और गिरा, अगर मार्केट और टूटी, तो फिर मैं अपना 25% investment कर दूंगा, फिर टूटी फिर 25% investment. और ऐसा मेरे को लगता नहीं कि इतना ज़्यादा भी टूटेगा, मैं चाह कुछ भी सकता हूँ बट ऐसा होना नहीं है, बट फिर टूटी फिर कर देंगे। और आप सोचोगे सर उसके बाद क्या करोगे अगर आपने 100% पैसा लगा दिया, तो कमा भी तो रहा हूँ यार हर रोज़। <laughs> तो जब तक ऐसा होगा तब तक और कमा लेंगे और लगा देंगे यार। क्यों? क्योंकि मार्केट जब रिकवर करेगी, पहले उसे जितना नीचे गई है उतना बाउंस बैक करना पड़ेगा और उसके बाद मल्टीफोल्ड ग्रोथ दिखेगी, तब दिखेगी। तो फ्यूचर तो दूर की बात है, मुझे शॉर्ट टर्म में बहुत बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। And this is my approach, मुझे आप लोगों को नहीं पता बट ये मेरे हिसाब से एक अच्छी अप्रोच है। मैं आपको कई बार, आप अगर मेरे को लगातार सुनते हो, मैं कई बार बोल चुका हूँ, मैं यार कैश रख के बैठा हूँ, ऑल्दो investment करी हुई है, बहुत अच्छी investment करी हुई है लोगों के हिसाब से, बट उसके बावजूद मुझे लगता है यार, अगर एग्जाम्पल देता हूँ, मैंने एक शेयर सौ रुपये पे खरीदा था, टूट गई मार्केट, अस्सी रुपये पे आ गया, और टूट गई, सत्तर रुपये पे आ गया, और टूट गई, साठ रुपये पे आ गया। ऐसा थोड़ी हो रहा है कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट टूट रहा है, ऐसा नहीं हो रहा। बट अगर टूट गया, और एक कमाल का मौका है यार, सौ रुपये पे खरीदा था, साठ पे आ गया, मैंने और खरीद लिया, जितना खरीदा था उतना ही और खरीद लिया, तो जो मेरी एवरेज है वो तो यार बढ़ जाएगी, वो 100 से कम होके 80 टू 70 के बीच में आ जाएगी। तो अगर मेरी एवरेज दिखा देता है कि भैया 70 की आ गई, 75 की आ गई, 80 की आ गई, तो अब अगर 80 के ऊपर स्टॉक जाएगा तो वहाँ से प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा ना। और अगर कंपनीज चल रही हैं, अब आपको क्या लगता है टाटा बंद हो जाएगा, रिलायंस बंद हो जाएगा, ओमिक्रॉन आया, एफ I selling कर दे, सब कुछ बंद हो जाएगा? नहीं होना, सब कुछ नहीं खत्म होगा। जो ह्यूमन बींग्स हैं वो सबसे जल्दी चेंज को अडॉप्ट करते हैं, तो चेंज अडॉप्ट हो जाएगा एंड चीज़ें सुधर जाएंगी। देखो इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे बिलीव है तो सब बढ़िया होने वाला है। एंड ये भाई मैं करने वाला हूँ, आप क्या करने वाले हो आप कमेंट्स में बता सकते हो। बट मैं आपको एक ही चीज़ बोलूंगा, पैनिक सेलिंग मत करना यार। पैनिक सेलिंग में ना लोग हमेशा पैसा गंवाते हैं, वो मत करो। उल्टा सोचो कि how you can invest more, if you have money you can definitely invest. अब आगे देखिए, तीसरा चीज जो यहाँ पे समझना है कि आपको एक बात समझनी है, ओमिक्रॉन की वजह से एक फियर है मार्केट में, फियर है मार्केट में, बट जो हमारी करेंसी है ना वो रेगुलरली अपनी वैल्यू लूज कर रही है और इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है। आप किसी भी बिजनेस में हो इस वक्त, अगर आप बिजनेस कर रहे हो या इनफैक्ट यार आप सब्जी खरीदने भी जाते हो, अगर आपको घर में सामान भी आता है तो आपको ये फील हो रहा होगा हर चीज़ के रेट बढ़ते जा रहे हैं, हर चीज़ के। सो, चाहे वो पेट्रोल हो, हम पावर की बात कर रहे हैं, हम बात करते हैं आप कुछ मैन्युफैक्चर आइटम खरीद रहे हो, हम कमोडिटीज़ की बात करते हैं, हर चीज़ का तो रेट बढ़ रहा है, किसी भी चीज़ का रेट नहीं बढ़ रहा, आप गलत सोच रहे हो। सिर्फ जो करेंसी है वो अपनी परचेजिंग वैल्यू को लूज कर रहा है। तो अगर आज आप देखते हो कि आप कहीं से दस रुपए की चाय पीते थे, कुछ टाइम में वो पंद्रह रुपए की मिल रही है, तो वो पंद्रह रुपए की मतलब पाँच रुपए महंगी नहीं हुई है, हमारी जो करेंसी की वैल्यू है वो कम हो गई है। और कम होने के कई कारण है। तो जो इन्फ्लेशन आपको मार्केट में दिख रहा है ना, वो कई तरीके का इन्फ्लेशन इस वक्त चल रहा है। मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। एक होता है demand pull inflation. Demand pull inflation क्या होता है? जब गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा करेंसीज प्रिंट कर देती है, मतलब लगातार नोटों की छपाई हो रही है, जब नोट छप जाते हैं तो उसके बाद क्या करती है जो गवर्नमेंट है वो पैसा बैंक्स को सप्लाई करती है, लोगों को सप्लाई करती है, वो पैसा लोगों के पास आता है। तो जब लोगों के पास पैसा आएगा, आप मेरी बात को समझो, आज आपके पास पैसे नहीं थे, आपके पास दस लाख रुपए आ गए। अब आप दस लाख रुपए का क्या करोगे? हम में से ज़्यादातर लोग क्या कहेंगे, जो चीज़ें मुझे चाहिए, जिन चीज़ों की मुझे ज़रूरत है वो मैं खरीदने जाऊंगा, खरीदने जाऊंगा। तो आप एग्जाम्पल लो, अभी यहाँ पे सौ लोग थे, सबके पास एक रुपया था, अब एकदम से सबके पास दस रुपये आ गए। अगर लोगों के पास पैसा ज़्यादा आ गया तो वो सामान खरीदने जाएंगे, बट जैसे ही सामान खरीदने जाएंगे तो भाई जिस दुकानदार के पास सामान खरीदने जा रहे हैं, इसे और भी अच्छे एग्जाम्पल के साथ मैं लेता हूँ, सबके पास एक रुपया थे, वो सारे सौ ही लोग हैं, ज़्यादा लोग नहीं हैं, सौ ही लोग हैं, और वो एक आइलैंड पे रहते हैं। इस आइलैंड में ना सबको नारियल पानी चाहिए।
अब यहाँ पे सबके पास पहले एक रुपये था, फिर दस रुपये आ गए। अब जब सबके पास एक रुपये था तो सब नारियल पानी नहीं खरीद पाते थे, किसी के पास एक रुपये थे, किसी के पास ज़्यादा थे, तो उसको ज़्यादा पैसे देने पड़ते थे। तो पहले नारियल पानी यहाँ पे जो शॉपकीपर था वो पाँच रुपए का दे रहा था, बट जैसे ही सबके पास दस दस रुपए आ गए, वो नारियल पानी लेने गए। नारियल पानी जैसे लेने गए तो जो शॉपकीपर था, जो नारियल पानी बेच रहा था, उसने कहा यार अब तो लोग पैसे ज़्यादा देने के लिए तैयार हैं। तो उसने क्या किया, पाँच रुपए के नारियल पानी को बीस रुपए का कर दिया। उसने रेट बढ़ा दिया, भैया जो बीस रुपए देगा मैं उसे ही दूंगा। तो ये क्या चीज़ हुई, क्योंकि लोगों के पास पैसा ज़्यादा पहुंच जाता है, तो जब वो सामान लेने जाते हैं तो सामान लिमिटेड है अभी, और मैन्युफैक्चरिंग एकदम से इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ सकती कि लोग और ज़्यादा आ गए हैं कुछ भी खरीदने, तो हम एकदम से अपनी मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ा देंगे। सो मैन्युफैक्चरिंग उतनी है तो इससे होता क्या है कि डिमांड पुल इन्फ्लेशन मार्केट में आ जाता है एंड जो भी कमोडिटीज़ है, जो भी आप सामान खरीद रहे हैं उसके रेट बढ़ जाते हैं। दूसरा कौन सा इन्फ्लेशन होता है? दूसरा होता है कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। ये इन्फ्लेशन क्या होता है? देखो अभी हम सबको पता है लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन में प्रोडक्शन डिस्टर्ब हो गई, रुक गई, थम गई। अब अगर किसी भी चीज़ की, मान लो किसी भी कमोडिटी की अगर प्रोडक्शन कम हो जाती है तो डिमांड तो है, अगर डिमांड है और प्रोडक्शन रुक गई तो रेट बढ़ जाएगा। इसे बोलते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। और तीसरा होता है बिल्ट इन इन्फ्लेशन। अब ये बिल्ट इन इन्फ्लेशन क्या है? ये देखो ये बिल्ट इन है, इसका मतलब क्या है, ये लगातार चलता रहता है। यहाँ पे मैंने एक स्पाइरल बनाया है कि ये लगातार चल रहा है, घूमता जाएगा, बड़ा होता जाएगा। अब ये क्या है, देखो आज एक एमएनसी कंपनी में दस हज़ार लोग काम कर रहे हैं, मार्केट में ना चीज़ों के रेट महंगे हो रहे हैं और सब बोलेंगे जी हमारी सैलरी बढ़ाओ, सैलरी बढ़ाओ। तो एवरेज सैलरी अगर किसी सबकी बीस हज़ार थी तो अब सबकी सैलरियां बढ़ा दी जाएंगी। अब बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, यहाँ पे पच्चीस हज़ार सैलरी कर दी गई, एग्जाम्पल एवरेज सैलरी बढ़ा दी गई, लोग सामान लेने निकले, आपको ऑलरेडी पता है लोगों के पास पैसा ज़्यादा आया, सामान के रेट बढ़ जाएंगे। उसके बाद सामान के जब रेट बढ़ जाएंगे लोगों को लगेगा जितनी सैलरी हमें मिल रही थी बीस हज़ार में भी उतना ही सामान आ रहा था, पच्चीस हज़ार में भी उतना ही सामान आ रहा है। कुछ टाइम में वो दोबारा से डिमांड करेंगे कि हमारी सैलरी बढ़ा दो, सैलरी बढ़ा देंगे, फिर से दोबारा से महंगाई बढ़ जाएगी और ये चक्रव्यूह चलता रहता है। और ये आज से नहीं चल रहा, ये हम पिछले कई सालों से देखते जा रहे हैं कि लगातार चीज़ें महंगी होती जाती हैं, लोगों की सैलरियाँ बढ़ती जाती हैं, चीज़ें महंगी होती जाती हैं, लोगों की सैलरी बढ़ती जाती हैं और ये चक्रव्यूह चलता रहता है जब तक ये पूरी तरीके से कहते हैं ना बम फटेगा, तो ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने आपको एक बेसिक चीज़ें समझाने की कोशिश करी है कि इन्फ्लेशन मार्केट में है, महंगाई आ रही है, महंगाई आ रही है, करेंसी अपनी वैल्यू लूज कर रही है, पैसा एसेट्स में लगाना है। कुछ टाइम के लिए किसी भी चीज़ की वजह से एसेट्स की वैल्यू नीचे जा सकती है, बट ओवरऑल अभी जो मार्केट में रन आया था ना, जो बुल रन आया था, उसका रीज़न भी यही था कि जो करेंसी है वो तो डिवैल्यूड एवरी डे हो रही है, उसकी डिवैल्यूएशन रोज हो रही है, तो इसलिए stocks के प्राइसेस ऊपर भाग गए। अभी जिस भी रीज़न से आपको मैं बता रहा हूँ कि भैया एफ आई आई सेलिंग कर रहे हैं या फिर ओमिक्रॉन का फियर है तो नीचे जा रहा है, but over the period of time आप देखोगे कि money की उतनी वैल्यू नहीं है, तो stocks की रेट तो आपको ऊपर जाते हुए देखेंगे। फाइनली जो सबसे बड़ी चीज़ अभी आपको बतानी है, कि जो हमारी इंडियन करेंसी है उसे अगर आप यूएसडी के कंपैरिजन में आज की डेट में देखें तो अभी एक डॉलर की कीमत 76 को पार कर गई है, जो कि बहुत ज़्यादा है। पिछले कुछ टाइम से अगर आप कंपेयर करेंगे तो अब जो यहाँ पे यूएसडी है वो महँगा हो गया है, हमारी जो करेंसी है उसकी वैल्यू कम हो गई है। और जब भी यूएसडी ऊपर निकलता है और इंडियन जो करेंसी है उसकी वैल्यू नीचे जाती है तो आपको हमेशा ये दिखेगा कि Stock Market में करेक्शन आएगा। तो यहाँ पे ये भी एक कारण है। अब कारण मैंने आपको चारों बता दिए, बट एंड में मैंने आपको बताया कि डरने की बात नहीं है। अगर आप लॉन्ग टर्म सोचते हो ना, देखो कहीं ना कहीं ये मेरी अपनी अप्रोच रहती है कि अगर मैं लॉन्ग टर्म सोच के ही इन्वेस्ट कर रहा हूँ कि लॉन्ग टर्म की बात है। वैसे तो देखो I don't marry stocks, मैं बोलता हूँ जब मुझे लगता है कि यार अब बेच देना चाहिए तो मैं बेच भी देता हूँ, अगर बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो बेच देते हैं, पता है कि कुछ टाइम बाद दोबारा से सपोर्ट पे आएगा तो फिर खरीद लेंगे। बट अगर हम वैल्यू इन्वेस्टिंग की बात करें जहाँ पे एक्चुअल में आपकी वेल्थ क्रिएट होगी, तो वहाँ पे मैं सोचता हूँ अगर मैंने कहीं पे पैसा लगाया, एग्जाम्पल आपने कहीं पर एक लाख रुपए लगाया है, तो आप ये सोचो कि एक लाख, आप ये मत सोचना एक लाख दो लाख होगा तो मैं बेच दूँगा, ये तो ठीक है, ये तो अगर आप स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हो, अपने पैसे को वैसे मल्टीप्लाई कर रहे हो चलेगा, वो ट्रेडिंग करने के लिए चलता है। बट अगर आप ये सोच रहे हो कि लॉन्ग टर्म की बात है, दस साल पंद्रह साल की बात है, तो फिर आपके दिमाग में क्या होना चाहिए, ये एक का दो होने का वेट नहीं करना, ये गलत अप्रोच है। फिर तो मैं ये सोचता हूँ भैया मैंने एक लाख लगाया था ना, इसका अगर मैं लगाऊं टेन परसेंट तो हो गया दस हज़ार। मैं तो जी कम से कम ये सोच रहा हूँ कि जो मेरी एक लाख की investment है ना, ये मुझे किस तरीके से पर मंथ टेन थाउजेंड रुपीज़ देना शुरू कर दे। आप कहोगे सर ऐसा थोड़ी होता है, होता है, लॉन्ग टर्म में होता है। कंपनीज डिविडेंड्स पे करती हैं, जब आपको डिविडेंड्स पे करती हैं और आपको मान लो सालाना आज की रेट में आपको, आपने जिस भी stocks में investment करी हुई है, आपको लगता है यार अगर मैंने एग्जाम्पल के लिए आईटीसी में investment करी है, डिविडेंड्स बहुत अच्छे मिलते हैं, तो लोग इसीलिए एक्चुअली में आईटीसी को होल्ड कर रखते हैं, बेचते नहीं हैं, पर डिविडेंड्स अच्छे मिलते हैं, आज अच्छे मिलते हैं, कल को भी अच्छे मिलेंगे। डिविडेंड्स की हमेशा परसेंटेज रहेगी, कंपनी के प्रॉफिट के अकॉर्डिंग डिविडेंड आता है। आज से पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद, तीस साल बाद आईटीसी कहाँ जाएगा? तो हो सकता है जितनी आपने investment आज करी हो, आज आपने एक लाख रुपए आईटीसी में डाले एग्जाम्पल के लिए, तो कल को वो दो के हो जाएँगे, तीन के हो जाएँगे, फर्क नहीं पड़ता। बट एक टाइम आएगा, हो सकता है साल में आपको एक लाख रुपए का डिविडेंड ही आईटीसी पे करने लग जाए और आपकी investment एक लाख हो। और ऐसा बहुत सारे इन्वेस्टर्स के साथ होता है जिन्होंने आज से दस साल पहले, पंद्रह साल पहले, बीस साल पहले, उससे भी पहले Stock Market में इन्वेस्टमेंट्स करनी शुरू कर दी थी। तो अगर आज आप शुरू कर रहे हो, it could take some time, but long term में सोचो कि डिविडेंड्स आए, रेगुलर इनकम उनसे बने, stocks के प्राइसेस बढ़ जाएँगे, वो तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। डिविडेंड्स पे आपको टैक्स का बेनिफिट भी मिलता है।
सो आई होप मैंने आपको आज आपके जो मेजर सवाल थे उनके जवाब देने की कोशिश करी हो। थोड़ी सी वीडियोस मेरी लेंदी हो जाती हैं, पता नहीं क्यों यार फ्लो फ्लो में मैं काफ़ी कुछ बोल जाता हूँ। तो अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप लाइक कर सकते हैं। आपके अभी भी कुछ सवाल है आप कमेंट्स में पूछिएगा, हम नेक्स्ट वीडियोस में उनका आंसर करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं जिससे लोग घबराए ना। उल्टा मैंने तो बता दिया, देखो यार हो सकता है stock market में आपको और भी कुछ पॉइंट्स की गिरावट दिखे, बट डरना नहीं है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो सो थिंक अबाउट कि बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती है, हम पैसा और लगा के बना कैसे सकते हैं। So if you are watching this video on Facebook you can follow us. If you are watching this video on YouTube आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन पर क्लिक कर सकते हैं, सो दैट आप एक भी वीडियो मिस ना करें। एक चीज़ और, अगर आपको stock market में investment करनी है सो आपको डीमेट अकाउंट चाहिए होगा। उसके लिए लीडिंग ब्रोकर्स के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, आप जिस मर्जी के साथ जाके अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं। और उससे फायदा क्या होगा, आप तभी stock market में investment कर पाएंगे। अगर आप बिल्कुल नए, आपको नहीं पता, तो भैया ये बाइंग अपॉर्चुनिटी चल रही है। अच्छी कंपनीज जो ब्लू चिप कंपनीज हैं, जिन कंपनीज के प्रोडक्ट्स आप यूज़ करते हो, आप उन्हें इस वक्त आप देख सकते हो कि आपको डिस्काउंट में शेयर मिल रहे हैं। तो सेल लगती है ना, सेल, ये भी सेल का टाइम चल रहा है। So go and buy. If you are new to stock market, this is the right time to buy. So I will see you in the next video. Till that time you go self made.